Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में आज हम वैदिक सभ्यता के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो पहले एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं और बार-बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही रहेगा 1500 से 1000 ईसा पूर्व। सेकंड क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो इसके लिए हमारा बी ऑप्शन सही है, 1000 से 600 ईसा पूर्व। तीसरा क्वेश्चन है, आर्य द्वारा निर्मित सभ्यता थी, तो हमारा ऑप्शन रहेगा वैदिक सभ्यता। चौथा क्वेश्चन है, आर्य शब्द का अर्थ क्या है? तो इसका ऑप्शन है श्रेष्ठ। पांचवा क्वेश्चन है, आर्य की भाषा कैसी थी? तो हमारा ऑप्शन रहेगा संस्कृत भाषा थी। छठा क्वेश्चन है, वैदिक सभ्यता कैसी थी? तो हमारा ऑप्शन है ग्रामीण। वेद शब्द का अर्थ क्या है? ज्ञान। आठवां क्वेश्चन है, वेदों को माना जाता है श्रुति। नौवां क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। सबसे अंतिम वेद है अथर्ववेद। ग्यारहवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? तो हमारा ऑप्शन डी 10 मंडल हैं। बारहवां क्वेश्चन है, आर्य भारत में संभवतः आए थे मध्य एशिया से। तेरहवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सूक्त हैं 1028। आर्य भारत में बाहर से आए और सर्व, सर्वप्रथम बसे थे पंजाब में। वेदों की संख्या कितनी है? 4। सोलहवां क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो उनका व्यवसाय था पशुपालन। ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो इसका आंसर रहेगा डी, दसवां मंडल। अठारहवां क्वेश्चन करते हैं, पुराणों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए है 18। प्राचीनतम पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण। बीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? ऑप्शन बी सरस्वती नदी।
इक्कीसवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो इसके लिए हमारा ऑप्शन रहेगा तीसरा, नौवां। बाईसवां क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? ऋग्वेद। तेईसवां क्वेश्चन करते हैं, उपनिषद पुस्तकें हैं दर्शन पर आधारित। चरक संहिता पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चिकित्सा, चिकित्सक पे। पच्चीसवां क्वेश्चन है, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी गणतंत्र। छब्बीसवां क्वेश्चन है, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार है पाणिनि। आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? रामायण। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी कुल। ठीक है, उनतीसवां क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? प्रजापति। तीसवां क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? विश्वामित्र। इकतीसवां क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है सामवेद को। किस वेद में जादुई माया वशीकरण का वर्णन मिलता है? अथर्ववेद। तैतीसवां क्वेश्चन है, भारतीय शासन के प्रतीक ये शब्द सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिए गए हैं? तो मुंडकोपनिषद। चौंतीसवां क्वेश्चन है, वैदिक लोगों द्वारा किस वस्तु का प्रयोग सबसे पहले किया गया? तांबा। पैंतीसवां क्वेश्चन करते हैं, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो ऑप्शन चौथा तंबाकू का ज्ञान नहीं था। छत्तीसवां क्वेश्चन करते हैं, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन कौन सा था? तो ऑप्शन बी है दूध और उसके उत्पाद। सैंतीसवां क्वेश्चन करते हैं, यज्ञ सूत्र निम्नलिखित में से किस वेद में है? तो ऑप्शन सी रहेगा यजुर्वेद। महाभारत का प्रारंभिक नाम था ऑप्शन बी जय संहिता। उनतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वेद में जादू, चमत्कार और तथा मंत्र दिए गए हैं? तो ऑप्शन डी है अथर्ववेद। चालीसवां क्वेश्चन है, कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंधित रखता है, संबंध रखता है? तो हमारा जो बी ऑप्शन है यजुर्वेद।
इकतालीसवां क्वेश्चन है, वैदिक काल में आठ प्रकार के विवाह प्रचलित थे, इनमें से कौन सा प्रेम विवाह है? गंधर्व विवाह। बयालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद वेद त्रयी का भाग नहीं है? तो इसके ऑप्शन रहेंगे अथर्ववेद, डी ऑप्शन। तिरतालीसवां क्वेश्चन है, किस नदी के किनारे ऋग्वेद सभ्यता सबसे अधिक समर्थित थी? तो ऑप्शन बी रहेगा सरस्वती नदी। Thank you.